हेलो फ्रेंड्स, Bitiya Cooking में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको बहुत ही टेस्टी एंड स्वादिष्ट नाश्ता बनाना बताएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसमें हम दो चम्मच ऑयल डालेंगे और ऑयल को हम अच्छे से गर्म हो जाता है तो फिर हम इसमें एक चम्मच सरसों डाल दिए, आधा चम्मच सॉरी, और आधा चम्मच हमने सौंफ डाल दी है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे वो है आधा चम्मच जीरा, और इसको हम अच्छे से सरसों को अच्छे से तड़कने देते हैं और जीरा वगैरह सब अच्छे से हो गया। तो फ्रेंड्स इसमें हमने छः से सात हरी मिर्ची काट दी है, बारीक कटी हुई डाल दी है और इनको हम थोड़ा सा कुछ सेकंड तक सेकने के बाद इसमें हमने एक प्याज काट दी है, एक बड़े साइज़ की प्याज ली है और उसको भी हम अच्छे से सेक लेते हैं। हल्का सा ब्राउन कलर होने तक हम इसको सेकेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हल्का सा ब्राउन कलर हो गया है और इसमें हम मटर डाल रहे हैं। हमने आधा कप मटर डाली है, आप चाहे तो इसको नहीं भी डालें, आपके पास है तो आप डाल सकते हैं। और इसको हम हल्का सा होने देते हैं फ्रेंड्स कुछ 10 से 12 सेकंड के लिए। तो फ्रेंड्स देखिए हमारे 10 से 12 सेकंड हो चुके हैं और हमारी मिर्ची वगैरह सब अच्छे से हो चुकी है, मटर भी हो गई है। तो हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच हम धनिया पाउडर ऐड करेंगे और आधा चम्मच हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे। फ्रेंड्स सब एक साथ डाल के और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स अच्छे से मिक्स कर लेना है जिससे कि जी सब तरफ अच्छे से मिक्स हो जाए मसाले में। तो फ्रेंड्स देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है और अब हम इसमें एक चम्मच नमक ऐड कर रहे हैं। आप अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर सकते हैं, आप अगर कि ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और जी हमने चार से पाँच आलू लिए हैं जिनको बॉईल करके वॉश कर लिया है और इसको हम इसमें मिक्स कर देते हैं। आप चाहे तो हाथ से कर सकते हैं और इस तरीके से साजा आलू डाल के भी आप इस तरीके से मिक्स कर सकते हैं। तो इसको हम अच्छे से चम्मच से चलाते हुए हम इसको अच्छे से मसाले में मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए जी हमारा अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हम, जिससे कि हमारा मसाला सब तरफ लग जाए, नहीं तो कहीं आलू कहीं मसाला लगेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए फ्रेंड्स अच्छे तरीके से हम इसको मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसमें हरा धनिया, कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं इस तरीके से और उसको डालने के बाद उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरीके से हम आलू की कचौरी बना रहे हैं इसलिए। तो फ्रेंड्स देखिए हमने ये आलू का मसाला पूरा अच्छे तरीके से बना लिया है और इस आलू के मसाले को हम अच्छे से मिक्स करके और अब हम इसको एक बर्तन में निकाल के रख देते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हमने ये निकाल के रख दिया है, उसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। तो चलिए हम जब तक हम अपनी सूजी को तैयार करते हैं फ्रेंड्स, तो गो। तो अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सूजी के लिए हमने ये इस कटोरी से दो कटोरी पानी लेंगे और पानी को हम थोड़ा सा गर्म होने देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा पानी अच्छे से हल्का सा हल्का सा गुनगुना हो चुका है। तो हम इसमें आधा चम्मच नमक ऐड कर रहे हैं, आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हैं, और थोड़ी सी अजवाइन डालें हैं और इसको हम मिक्स कर देते हैं इस तरीके से, जिससे कि नमक घुल जाए। और देखिए फ्रेंड्स हमारा नमक अच्छे से घुल चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे वो है हमारा एक चम्मच ऑयल। आप सरसों का ऑयल खाना पसंद करते हो तो आप सरसों का डालें या कोई भी मीठा ऑयल या कोई भी ऑयल या घी भी ऐड कर सकते हैं।
और फ्रेंड्स इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और हम जितनी हम सूजी लेते हैं उसका डबल पानी लेते हैं फ्रेंड्स, इसी तरीके से आपको लेना है। तो अब हमारा पानी देखो अच्छे से गर्म हो चुका है, तो एक कटोरी हमने बारीक सूजी ली है, उसको मिक्स कर देते हैं। तो फ्रेंड्स इसको इस तरीके से चलाते हुए अच्छा सा बना लेना है। जिस तरीके का हमारा आटा होता है हम उस तरीके से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि इसमें बबल्स ना रहे और अच्छे से मिक्स हो जाए। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से हम चलाते हुए इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इसका पानी पूरा अच्छी तरीके से सूख चुका है और इस तरीके से हो जाएगी। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से हमारा अच्छे तरीके से हो चुका है और इसको हम इस तरीके से थोड़ा सा और छेकेंगे जब तक ये हमारा कढ़ाई अच्छे से छोड़ने लगा है। तो देखिए इस तरीके से करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए ये हमारा अच्छे से हो चुका है और अब हम देखिए अच्छे तरीके से हो चुका है, इस तरीके का हो जाएगा। तो हम इसको एक बर्तन में निकाल देते हैं और इस बर्तन इस जिसको इसको बर्तन में निकालने के बाद हम इसको देखिए फ्रेंड्स हमने इस बर्तन में निकाल लिया है एक कटोरे में और हम इसको चार से पाँच मिनट के लिए ठंडा वो ढक के रख देते हैं, जिससे कि ये अच्छे से फूल जाएगा और थोड़ा बहुत। और देखिए फ्रेंड्स, और जब तक हम ये मसाले के गोले बना लेते हैं, लड्डू टाइप का बनाना है हमें, मसाला भी हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो इस तरीके से कल के करके आप अपने अनुसार जितना बड़ा आप बनाना चाहते हो उतना बड़ा बना सकते हो। हमने इतना बड़ा बनाया, छोटा सा बनाया है। तो देखिए इतना बड़ा इस तरीके से गोला आकार गोला आकार दे दो उसको और इस तरीके से हम बना के रेडी कर लेते हैं। फ्रेंड्स सारे लड्डू को हम इसी तरीके से बना लेंगे। अगर कहीं आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन बटन को दबाएँ, जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरीके से हमने पूरे लड्डू बना के रेडी कर लिए हैं फ्रेंड्स। देखिए इस तरीके से हमारे पूरे लड्डू बन चुके हैं और अब देखिए हमने जो सूजी रखी थी वो सूजी भी हमारी अब हो चुकी है। तो हम इसको ऐसे खोल के देख लेते हैं। देखिए हमको इसको पूरा तरीके से ठंडा नहीं करना, हल्का सा ठंडा करना है, जिससे कि इतना गर्म रहे कि इससे हम हाथों से इसको छू सकें। तो फ्रेंड्स देखिए हमको इसमें एक प्लेट में ले लेते हैं और इस तरीके से आटे को जैसे अपन भिगाते हैं उस तरीके से हम इसको कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए ये हमने पूरा आटे की तरह भिगा लिया है, इसको अच्छे से कर लिया है और अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो अब हम इसमें रख कर और बनाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से हमारा आटा, हमारा रवा सूजी अच्छे से हो चुकी है। तो हम हल्का सा ऑयल लगाएंगे हाथों पर और लगाने के बाद में हम इसको इस तरीके से तोड़ेंगे और इतनी हम रोटी बनाते हैं उतनी लोई उससे थोड़ी सी ज़्यादा लेनी है और इस तरीके से ऐसे दबाते हुए इसको इस तरीके से दबा के और इस तरीके से कटोरी टाइप का शेप देना है उसको, जिससे कि कटोरी टाइप का अपन शेप देंगे तो जिससे कि हम इसमें एक लड्डू रख सकेंगे और फिर हमारी सूजी की कचौरी बनेंगी। तो फ्रेंड्स देखिए हमने ये सूजी ये लड्डू इस तरीके से रखा है, इस तरीके से इसको बंद कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमने इसको पूरी तरीके से बंद कर लिया है और कहीं भी अगर कहीं थोड़ा सा भी बचता है इस तरीके से हम इसको आकार दे देते हैं गोलाकार। और देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से और हम इसको थोड़ा सा दबा देंगे अब।
तो इस तरीके से जितना चपटा, और जो हमारी जो थोड़ी सी जगह रह गई है जहाँ से मसाला निकल रहा है उस पर और ऊपर से लगा देते हैं फ्रेंड्स। इस तरीके से लगा के आप और ऐड कर सकते हैं। अगर कहीं कहीं से खुला रह रहा है तो इस तरीके से आप दबा कर और जितना बड़ा आपको साइज करना है अपने अनुसार साइज रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से गोला कर दे सकते हैं उसको। और फ्रेंड्स देखिए अब हमारा बन के रेडी हो गया और इसी तरीके से हम और बाकी के भी सब बना लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए ये हमने बना लिए, अब दूसरा भी हम इसी प्रकार से बना लेते हैं। वीडियो को पूरा देखें और लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो। फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से हमें पूरा बना लेना है। तो देखिए इस तरीके से दूसरा भी हमने बना लिया है और इसमें थोड़ी सी जगह है तो फिर हम फिर से थोड़ी सी एक रोटी सी बना के उसको ऊपर रख देते हैं थोड़ा सा लगा के इस तरीके से, और फिर उसको गोला कर दे देते हैं जिससे कि हमारा मसाला बाहर ना निकले। तो फ्रेंड्स देखिए और ये हमारे अच्छे तरीके से बन चुका है और इस तरीके से चपटा आकर उसको दे देते हैं कचौड़ी टाइप का। तो फ्रेंड्स देखिए ये हमारे पूरे बन के रेडी हो चुके हैं फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम तलना इसको स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमने तेल रख दिया और तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें जो हमने कचौरी बनाई है वो डाल देते हैं। तो इस तरीके से हम ये कचौरियों को डाल देते हैं और अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। इस तरीके से थोड़ा सा हिला देना है उनको। फिर हम इसको हल्का सा ब्राउन होने पर इसको हम पलट देंगे। हम इसको कम से कम एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर सेकना है, हमें हाई फ्लेम पर बिल्कुल नहीं सेकना है। अगर हम हाई फ्लेम रखेंगे तो हमारी कचौड़ियाँ जल जाएंगी। तो फ्रेंड्स देखिए हल्का सा ब्राउन कलर हो चुका है तो हम इसको इस तरीके से पलट देंगे और इस तरीके से हमें पलट पलटते सेक लेना है फ्रेंड्स। फिर हमें इधर से भी हमें दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही मीडियम फ्लेम पर होने देना है। आप अगर कहीं हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन बटन को दबाएं जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फ्रेंड्स तो देखिए ये हमारी दोनों तरफ से अच्छे से हो चुकी है। हम इसको और इसको हम इस तरीके से तार वाली झज्जर से हम निकाल लेते हैं जिससे कि हमारा तेल बिल्कुल ना आए। इस तरीके से हमें निकाल लेना है और बाकी भी सब हमें इसी तरीके से निकाल लेना है। फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। Thank you friends.